किसान अंदोलन भारतिय किसान यूनियन के राष्ट्रिय प्रवक्ता राकेश टिकाइत ने रविवार को कहा कि जब तक MSP पर कानून नहीं बनेगा और नाए क्रिसी कानून वापस नहीं होंगे तब तक किसान का अंदोलन जारी रहेगा टिकाइत ने या बात रविवार को सहारन पूर्जी लेके नागल मार्ग इस्थीत लाख नौर गाओं में किसानों की महापंचायत को समधित करते हुए कही उन्होंने कहा जिस तरीके से पहले गोदाम बनाये गए और बाद में कानून बनाये गया वो किसानों की साथ धोखा है विपक्ष की मजबूती पर अपने विचार व्यक्त करते हुए टिकाइत ने कहा कि विपक्ष का मजबूत होना बहुत जरूरी है मौसम विभाग के अनुसार अगले साथ दिन तक मौसम बिलकुल साफ रहेगा हलाकि एक माच को आसमान में आंसिक बादल चा सकते हैं हलाकि बारिस की समभवना नहीं है इसके बाद आसमान बिलकुल साफ रहेगा 15 मार्च से विधान सबा का खिराव करेंगे पारा सिक्षक अस्थाई करन बेतन मान तथा अने मांगो को लेकर लगतार अंदोलन कर रहे पारा सिक्षकों ने एक बार फिर अंदोलन सुरू की चेतावनी दी है बता दे एकिकित पाराशिक्षक संगस्मोर्चा की राज्य कमिटी की सनिवार को राच्ची में हुई बैठक में निनर लिया गया कि उनकी मांगों पर 14 मार्च तक करवाई नहीं हुई तो 15 से 29 मार्च तक पाराशिक्षक विदान सबका घिराव करेंगे बता दे उनकी मांगों में अस्थाई करन करते हुए बेतन मान अप्रसिक्षी एनसी अंकित पाराशिक्षको के 22 मा का बकाया मान दे भुगतान पलामु के छतरपूर नवडिया बजार प्रखन के 437 पाराशिक्षको के बकाया मान दे भुगतान पूर्व सरकार द्वारा पार स्थान सोमवार से खोल जाएंगे इनमें कक्छा आर्ट तथा इससे उपर कक्छावों के लिए सभी स्कूल के अलावा विश्व भी द्यालाए कोलेज, सभी तक्निकी वः प्रस्टिक्षन संस्थान, कोचिंग संस्थान, कोशल विकास केंदर सामिल हैं संस्थावों को कुरोना वाइरस से बचावों को लेकर केंद्रवा राज सरकार द्वारा जारी दिसा नेदेश कानुपालन अनिवारे रूप से करना होगा राजे में सोमवार से ही सिनेमा हौल तथा पार्क भी खुलेंगे बहुत जरूरी है बुजूर्गों और बीमारों के लिए टीका लेना है कुरोना वाइरस के संक्रमन के खात में के लिए सबी लोगों को इससे बचाव का टीका लेना वस्यक है लेकिन बुजूर्गों और बीमारों के लिए तो यह टीका लेना और भी जरूरी है बतादे इसका सबसे बड़ा करण यह है कि कुरोना वायरेस बुजुर्गों और बीमारों के लिए सबसे अधिक गातक सावित हुआ है आकडों के अनुसाराजे में 1090 लोगों की जान कुरोना से गई जिसमें 831 मरीद लगभग 7650 परस से अधिक आयू के थे ऐसे में इस आयू बर्ग के लोगों के लिए उनका टिका करन बहुत ज़िरूरी है हजारी बाग बरका गाउं में रहतों को वापस मिली जमीन हजारी बाग जीले के बरका गाउं स्थीत पसेरिया मोजा में ज्वाइंट बेंचर की क viewers की कमपनी समारो में ग्रमिनो ने लोक निवित और संताली गीत गाकर विधाय का भवे स्वागत किया कोरोना टीका करन का दूसरा चलंग सोम वार्श से प्राइबेट अस्पतार में लगेंगे दोसो पचास रुपए एक माज से देश भार में कुरोन ठीका करन अभ्यान का दूसरा चलन सुरू हो रहा है इसमें 60 साल से अधिक उम्र के लोगों को ठीका लगाया जाएगा इसके अलावे 45 बरस से अधिक उम्रवाले ऐसे लोगों का ठीका करन होगा जो अन्य गंभीर बीमारियों से ग्रस्ता हैं बता दे जाकन सरकार ने ठीका करन के दूसरे चलन के लिए फूरी तैयारी कर ली है सो महार सुबा 9 बज़े से वैक्सिनेशन की प्रक्रिया सुरू हो जाएगी सरकारी के साथ साथ प्राइबेट अस्पतालों में भी ठीका करन के विवस्ता की गई है सरकारी अस्पतालों में टीका करने सुल्क होगा जबकि प्राइबेट अस्पतालों में टीका लगवाने पर प्रती डोज 250 रुपे देना होगा जारखन में 62 लाख बच्चों को पढ़ाने के लिए 31 मार्च तक चलेगा विसेस अभियान जारखन के 62 लाख चात्र चात्राओं को पढ़ाने के लिए बिसेस अभियान चलेगा राज सरकार 31 मार्च तक सेतु गाइड बिसेस सिक्षन कारकरम के जरिये इन चात्र चात्राओं को पढ़ाएगी बता दे ए वैसे बच्चे हैं जो स्कूल से ड्रॉप आउट हैं साथी सरकार और स्कूल की ओर से उपलावद कराएगा डिटल कॉंटेंट वा ओनलाइन कलास से बंचित हैं इन में से 60 या 444 बच्चे सीधे ड्रॉप आउट हैं जबकि 61 लाख बच्चों को ओनलाइन सिक्षा नहीं मिल पा रही है इस कारकराम में 6-14 बच्चों को जिने किसी भी माद्यम से सिक्षा नहीं मिल पा रही है उन्हें भी जोड़ा जाएगा सभी स्कूलों के पोसक छेत्र में ऐसे बच्चों को चिनित किया जाएगा बतादे सभी स्कूलों के पोसक छेत्र में सेतु गाइड भी से सिक्षन कारकरम एक माज से ही सुरू किया जाएगा गुमला में साथ जोडों की समोहिक साधी जारखन के गुमला में सालों से लिवीन रिलेशन में रह रहे साथ जोडों की समोहिक साधी कराई काई बतादे इसमें से कई जोड़ों के बच्चे अपने माता पिता के बिवाह का गवा अभी बनें दरसल ए जोड़े गरीबी के चलते साधी के बंधन में नहीं बंद पा रहे थे जारखन में 44 नहीं संक्रमित की पुष्टी हुई है जो राची स्थे 23, पूर्वी सिमू 5, खुटी 3, गुमला 2, देवघर 2, बुकारो 2, हजारी बगदो, रामगर 2, चत्रा, एक, कोडर्मा 1, तथसराइक लासे 1 मिले है जारखन में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख 9,9,97 half है वहीं 1,188,365 लोग स्थ हुए और 11,9 की मिलिती हो गाई भारत में 15,614 संक्रमित मिले हैं भारत में कुल माउथ की संख्या एक लाख 7,995 है वही एक्टिब केस की संख्या एक लाख पैसराटर, 775 है जार्खन में कूल एक्टिव केस 594 है जार्खन में कूल जाज की संख्या 55,28,514 है जार्खन के 6 जीलों में धान खरीद की स्थिती खराब जार्खन के 6 जीलों में धान की खरीद काफी कम हुई है बतादे सबसे कम सराय केला खरसावा जीले में हुई है विभागिये आकड़ा के मुताविक सराय के लखासावा जिला में 27,843 की इंटल ही धान खरीदा जा सका है 10 लाह काई नामी नक्सली जीवन कंडूलना ने किया आत्मसमरपन जार्खन सरकार के आत्मसमरपन एक पूर्णवास नेति के तह जार्खन पूलिस की नई दिशार नई पहल पर प्रतिबंधित CPI मौदी जीवन कंडूलना ने आत्मसमरपन कर दिया है पतादे पूलिस ने मीडिया के सामने उसे पेस्ट किया जीवन कंडूलना 10 लाकाई नामी मवादी है वह चक्रधर पूर्ग से खोटी तक सक्रिये था वह सततर मामलों में वंचित था मोके पराची डीसी चाविरंजन एसेसपी सुरेंदर कुमार जा ग्रामीन एसपी नवसाद आलम सहित कई अधिकारी मवजूद रहे चाना बेचने वाली पालनी की पढ़ाई का खर्च उठाएंगे गोतम अधानी चाना की जंगरी बेचने वाली पालनी अब अपनी पढ़ाई पूरी करेगी बता दे उसका पूरा खर्च उठाने के लिए अधानी गुरूप के चेर्मेन गोतम अधानी आगया है या पॉल उन्होंने इंटरनेट मीडिया पर मदद के लिए की गई एक ट्वीट को देख कर की है बता दे इंटरनेट मीडिया पर फोटो वारल होने के बाद सुर्खियों में आई जारकन के सिम्डेगा जिला के रहने वाली पालनी कहती है कि अगर पापा जिन्दा होते तो उसे भुखे पेट नहीं सोना परता साथ ही माया के साथ सलक किनारे वह अचाना की जंगरी बेचने को विवस नहीं होती सीम हेमान सोरेन के ब्यान से मतांतरन को मिलेगा बढ़ावा मिलिंद परांडे विश्व हिंदू परिशत के केंजरी मामंतरी मिलिंद परांडे ने कहा कि अउयदा में बनने वाले भवे राम मंदीर निर्मान के लिए चलाए गर निदी समर्पन अभियान के तहत देश के चार लाख गाओं के 11 कोर परिवार तक पहुचने में करकता सफल रहे हर वर्ग पंथ जाती सभी रायनितिक दल के लोगों का समर्थन मिला इस दोरान जार्खन सहीत पूरे देश के जन जाती समाज का उत्सा दिखते ही बन रहा था परन्तु जार्खन के मुखमंत्री का काना है कि आदिवासी हिंदू नहीं थे और नहीं रहेंगे ऐसे गर्जिमेदारा ब्यान है ऐसे ब्यान से जार्खन में मतांतरन को बढ़ावा मिलेगा किसी राजनितिक नितित को ऐसा ब्यान देने से बचना चाहिए बिर्षा क्रिसी विश्वविदाले रांची में 5-7 माज तक आविजित पूर्वी छेतर परदेशिक एवं एगरोटेक किसान मेला 2021 मेले में पसु पक्षी प्रेमियों के लिए पसु पक्षी की खरीद और देखने का बेतर मौका मिलेगा 2021 मेले में एक पसु पक्षी परदर्षिनी का भी आविजन किया जा रहा है इस परदर्षिनी में पसु पालन से जुड़े किसानों को भाग लेने का मौका दिया जा रहा है जार्खन में विद्यार्थियों की पर्तिभा निखारने को चार फेश्ट जार्खन टेक्निकल उन्वर्सिटी विद्यार्थियों के सवाणिय विकास को लेकर एक नई पाल सुरू करने की त्यारी में है बता दे अब तक विद्यार्थियों को सिक्षा के छेत्र में गुर्माताप पुन सिक्षा मुहिया कराने के साथ साथ उन्हें अने छेत्र में बेतर करने का बिकल्प भी त्यार किया जा रहा है विद्यार्थियों में छीपी परतिवा को निखारने के लिए जाकन टेक्निकल उवर्शिटी ने अगले सत्र से चार छेत्र में फेस्ट का आवेजन करने का पसला लिया है इसके अंतरगात स्पोर्ट फेस्ट, कौल्चरल फेस्ट, टेक्नो फेस्ट और इंटर प्रेनियोर्शिप फेस्ट का आवेजन करने का पसला लिया है होटलों में ठारने के लिए अब राइस्टर में नहीं करनी होगी इंटरी e-restaurant एप तयार अब होटलों में परवेस करते समय पेन, पेपर और राइश्टर के आउस सकता नहीं पड़ेगी और लोगों को होटल में ठारने के लिए राइश्टर में इंट्री करने की भी जरूरत नहीं होगी बता दे साइबर सीकुरिटी एक्सपर्ट दीपक कुमार ने इरेश्टुलेंट नाम का एप विक्सित किया है इस एप को पूलिस को सौपने के लिए जनकारी दी गई है इस एप पर डिजिटल प्रेटफर्म पर अधारित होटल में परवेस मिलेगी जारखन में अधन विश्वास के नाम पर हत्याओ का दोर थमने का नाम नहीं ले रहा है बता दे हाल ही में गुमला के कामडारा में एक ही परिवार के पांच लोगो के हत्या डायन विशाई के आरोप में कर दी गई वही राजदानी राची से 60 कांके में भी एक दिन पहले दमपति के हत्या कर दी गई चारखन पुलिस के आकड़े पर गवर करे तो बरस 2015-2020 के इन पांच बरसों में डायन विशाई के नाम पर 250 लोगों के हत्या की गई वही इस ओधी में डायन विशाई से जुड़े कूल 4660 मामले राजे के विविन थानों में दर्च किये गा है लोहरदगा में बलोरो से पसु तसकरी लोहरदगा में पसु तसकरी का मामला थमने का नाम नहीं ले रहा है बतादे पसु तसकर पुलिस पसासन की आँखों में धोल जोकर नए नहीं तरीके से पसु की तसकरी कर रहे है पसु तसकरी के लिए छोटे बड़े वानों का उप्रियों के साथ अब बलोरो वानों से भी पसु तसकरी की जा रही है जामता कीसी परदशनी में मंत्री ने 45 किसानों को किया समानीत रविवार को जामता महीला महाविदौर परशीर में जीलास तरीए क्रीशी परदशनी से संगोष्टी में पसतर किसान पुरश्कृत हुए जबकि एक सो से अधिक किसानों को गुलाप-फूल का पौदा पर मचली बेचने वाला ठेला समेत और उपकरन बाटे मन की बात कारिकरम पर कंग्रेस ने कसा तंज जार्खन कंग्रेस ने रवियार को परदान मंत्री नान्दमोदी के मन की बात कारिकरम पर तंज कसा कांग्रेस के प्रवक्ताओं ने कहा कि पीएम ने हर बार की तरह इस बार भी किसानों की समस्या बेरोजगारी, बर्ती मांगाई और गिर्ती अर्थविवस्ता पर चुपिस चाधे रखी सिर्फ इधर उधर की बाते कर और कहानिया सुना कर लोगों के मुल समस्याओं को दर्किनार करने का काम किया एक सप्ता से लपाता लड़की की लास मिली रेप के बाद हत्या किया संका जाखन के पलावू में लपाता नवालिक लड़की की लाच भीछत हालत में मिली लड़की एक सप्ता से गायब थी पिता ने लड़की के अफ़रन का मामला थाना में दर्ज कराया था बतादे 17 साल की धनती कुमारी अपने घर से 21 फवरी को गायब हो गई वही एक सप्ता बाद रविवार को उसकी लास नदी किनारे मिली काटना को लेकर ग्रामिनों में पूलिस के प्रतियाक रोज देखा गया गावालों ने लड़की की दुषकर्म के बाद आत्या क्या संका जताई सीवी एसी की प्रेटकल परिक्षा आज से सीवी एसी की दस भी और वरामि की प्रेटकल परिक्षा सो मोर से सुरू हो रही हा करता था करोबारी मोह काला किया जारखन के पलामों में करोबारी को महिला से चरकानी करना काफ़ी मांगा पढ़ गया बतादे लोगों ने मोबिल से आरोपी का चेहरा काला कर दिया मेला के साथ चेरकानी की थी गुमला में अंध विश्वास आदिवासी बहुल गुमला जीला के गाउं में सबसे जदा अंध विश्वास है बतादे गुमला जीले में जादू टोना भोत पिचास और डाइन विशाई में होई नरसंगहार की घटनाएं हैं अभी ताजा उधा 24 फरवरी की है कामडारा के पहागाव आम टोली में अंध विश्वासी लोगों ने एक ही परिवार के पांच लोगों की निर्मा महत्या कर दी थी यहां तक की मासूम बच्चे को भी नहीं छोड़ा था गुमला की घाटना ने सरकार तक को अंध विश्वास के खिलाब सोच सब्सक्राइब कर बहुत करें लाइकन दबाएं साथ जात वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों साथ सेयर करना ना भूलें साथ साथ आप हमें कोमेंट बक्स में अपना फीडबैक अवस्य दे थाइंक्यू